HDFC bank home loan. दोस्तों, आप HDFC bank से home loan कैसे ले सकते हैं? ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से। क्या आपको पता है, अगर आप एक किसान हैं तब भी आप HDFC से home loan ले सकते हैं। कैसे, ये हम लोग वीडियो में आगे जानेंगे। home loan लेने के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है और किन किन टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो करके आप HDFC bank से home loan लेने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको मैक्सिमम कितने अमाउंट तक का home loan मिल सकता है, उस लोन अमाउंट को वापस करने के लिए आपको कितने महीनों का समय मिलेगा और सबसे इंपॉर्टेंट बात, लोन लेने के बाद आपको लोन अमाउंट पे कितने परसेंट का इंटरेस्ट देना होगा और कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्ज देने होंगे, ये भी हम लोग इसी वीडियो में जानेंगे। आइए जानते हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि HDFC से ही हम लोग home loan क्यों लें, इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। पहला बेनिफिट है कि HDFC से आपको लो इंटरेस्ट रेट के साथ home loan मिल सकता है। HDFC में दोस्तों स्टार्टिंग इंटरेस्ट रेट 6.75% पर एनम का है। दूसरे बेनिफिट, यहाँ अगर आप किसी वोमेन के नाम से home loan लेते हैं तो उसमें आपको 0.05% का इंटरेस्ट रेट में कॉन्सेशन भी मिलता है। तीसरी बेनिफिट, आर्मी ग्रुप यानी कि इंडियन आर्मी एम्प्लॉय को यहाँ पे AGIF यानी कि आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस फंड की फैसिलिटी दी जाती है, जो कि केवल इंडियन आर्मी एम्प्लॉय के लिए है। चौथी बेनिफिट, इसका टेन्योर भी फ्लेक्सिबल होता है। यहाँ पे आपको मैक्सिमम 30 साल तक का रीपेमेंट टाइम मिल सकता है, यानी कि 30 साल तक आपको समय मिलता है लोन को वापस करने के लिए। पांचवा बेनिफिट, home loan में दोस्तों HDFC वाले कई टाइप्स के home loan रखे हैं जो कि कस्टमर्स के हिसाब से सूट करते हैं, जैसे कि home loan for residence Indian, home loan for buying a new plot, home loan for Indian earning at least 10,000 per month. इसी तरह के home loan में और भी कुछ टाइप्स प्रोवाइड करते हैं HDFC वाले, जिसके हिसाब से कि कस्टमर अपने हिसाब से, यानी कि जैसे उन्हें अगर न्यू प्लॉट खरीदना है तो वो न्यू प्लॉट वाला home loan लेंगे तो उनको यहाँ पे कुछ स्पेशल फैसिलिटी दी जाती है। और साथ में दोस्तों यहाँ पे रीपेमेंट करने के लिए भी आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि कस्टमर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। जो रीपेमेंट उनको अच्छा लगता है उसे सेलेक्ट करके वो उस तरह से रीपेमेंट कर सकते हैं। इसी तरह के HDFC bank से home loan लेने में आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। अगर आपको सारे बेनिफिट्स के बारे में जानना है तो आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ HDFC से home loan लेने के लगभग सारे बेनिफिट्स मेंशन किए गए हैं। अब बात आती है कि HDFC से home loan किन किन लोगों को मिल सकता है, यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। दोस्तों सबसे पहले आपका एज मिनिमम 21 इयर्स और मैक्सिमम 65 इयर्स तक का होना चाहिए। दूसरी चीज़, यहाँ पे दोस्तों सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों लोगों को लोन प्रोवाइड किया जाता है। साथ में जो एग्रीकल्चरिस्ट हैं यानी कि जो किसान हैं वो भी HDFC से home loan ले सकते हैं। यहाँ पे अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं तो आपका इनकम मिनिमम 10,000 पर मंथ होना चाहिए। वहीं अगर आप एक बिजनेसमैन हैं यानी कि सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपका इनकम मिनिमम 2 लाख पर एनम होना चाहिए, तब आप यहाँ पे लोन लेने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं।
अब ज़रूरत होती है डॉक्यूमेंट्स की। डॉक्यूमेंट्स में दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे दो फोटोग्राफ्स की ज़रूरत होती है। दूसरा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आपको आइडेंटिटी प्रूफ और रेसिडेंस प्रूफ देना होता है। इन दोनों डॉक्यूमेंट्स के तहत आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं, इसका लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तीसरा, यहाँ पे आपको लास्ट सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट देना होता है। और चौथा, प्रोसेसिंग फ़ी पे करने के लिए एक चेक देना होता है। अब बात आती है इनकम डॉक्यूमेंट्स की, जिसमें कि एग्रीकल्चरिस्ट, सैलरीड कस्टमर्स और सेल्फ एम्प्लॉयड तीनों को अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स देना होता है। अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं तो आपको लेटेस्ट सैलरी स्लिप देना होगा और फॉर्म 16 फिल करके देना होगा। अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको यहाँ पे educational qualification certificate and proof of business देना होगा, यानी कि आप बिजनेस करते हैं उसका प्रूफ देना होगा और साथ में आपको एजुकेशनल सर्टिफिकेट देना होगा। दूसरा, यहाँ पे आपको प्रीवियस थ्री इयर्स यानी कि पिछले तीन साल का इनकम टैक्स रिटर्न का कॉपी देना होगा और साथ में पिछले तीन साल का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट देना होगा। वहीं अगर आप एक एग्रीकल्चरिस्ट हैं तो आपको यहाँ पे जितने भी भूमि है यानी कि जितने भी ज़मीन है उसको दर्शाते हुए यहाँ पे आपको उसकी एक एक कॉपी देनी होती है। दूसरा, यहाँ पे आप जितनी खेती कर रहे हैं जितने ज़मीन में, उसे दर्शाते हुए आपको अपने ज़मीन के कागजात का एक कॉपी देना होता है। और तीसरा, यहाँ पे अगर आप पहले से कोई लोन लिए हुए हैं तो उसका रीपेमेंट आप कैसे कर रहे हैं उसका एक कॉपी देना होता है। तो ये एक सारे डॉक्यूमेंट्स दोस्तों आपको स्क्रीन पे भी दिखाए जा रहे होंगे। इसके अलावा documents bank to bank vary करते हैं। अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं तो हो सकता है आपसे ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स लिया जाए, अगर आप अर्बन एरिया में रहते हैं तो वहाँ कम डॉक्यूमेंट्स लिया जाए। अब बात आती है कि यहाँ से आपको मैक्सिमम कितने अमाउंट तक का home loan मिल सकता है। दोस्तों ये डिपेंड करता है कि आपका सैलरी कितना है। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो अगर आपका सैलरी 25,000 पर मंथ है तब आप यहाँ पे तेरह लाख पंद्रह हज़ार एक सौ साठ रुपये तक का लोन ले सकते हैं और यहाँ पे आपका मंथली ई एम आई दस हज़ार का बनेगा। इसे आप कैलकुलेट करना अगर चाहते हैं कि आपका इनकम कितना है और उसके हिसाब से आपको कितना लोन मिल सकता है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आपको उस पर क्लिक करना है, तब आप इस पेज पे आ जाइएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देखिए एक कैलकुलेटर दिया हुआ है जिसमें कि सबसे पहले ग्रॉस इनकम पूछा जाता है। आपको यहाँ पे इस लाइन के हिसाब से अपने इनकम को फिल करना है और उसके हिसाब से आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि आपको मैक्सिमम कितने अमाउंट तक का लोन मिल सकता है। और साथ में नीचे दोस्तों आप टेन्योर भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको इतने महीनों का समय चाहिए। जब आप ये सेलेक्ट कीजिएगा तो नीचे आपको यहाँ पे ये भी बता दिया जाएगा कि आपका पर मंथ का ईएमआई कितने अमाउंट का बनेगा। तो इस तरह से दोस्तों आप कैलकुलेट कर सकते हैं अपने सैलरी के हिसाब से कि आपको कितने तक का home loan मिल सकता है। ये लोन अमाउंट दोस्तों आपके सिबिल स्कोर पे भी डिपेंड करता है। अगर आपका सिबिल स्कोर ख़राब है तो आपको यहाँ पे कम लोन अमाउंट अप्रूव किया जाएगा और ज़्यादा ख़राब रहेगा तो हो सकता है आपको लोन मिले भी नहीं।
तो अगर आपको सिविल स्कोर के बारे में नहीं पता है या फिर अगर आपका सिविल स्कोर ख़राब है तो डिस्क्रिप्शन में एक सिविल स्कोर का डेडिकेटेड वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप उसे देख लीजिए, उससे आपको सिविल स्कोर के बारे में सारी चीज़ें पता चल जाएगी। फिर आप अपना सिविल स्कोर बहुत ही आसानी से इंप्रूव कर पाएंगे। तो अब बात आती है कि अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो आप लोन लीजिएगा कैसे। दोस्तों, लोन लेने के दो तरीके हैं, पहला ऑनलाइन और दूसरा ऑफलाइन। ऑनलाइन अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। वो आपको HDFC bank के ऑफिशियल वेबसाइट के उस वेब पेज पे ले जाएगा जहां से आप डायरेक्टली home loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपको साइड बार में तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, साइन अप, यूज़र आईडी और लोन अकाउंट नंबर। अगर आपका अकाउंट पहले से HDFC bank में है तब आप यहाँ पे अकाउंट नंबर यूज कर सकते हैं। वहीं अगर आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं तो आपके पास आईडी और पासवर्ड भी होगा, तो उसे आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप न्यू कस्टमर हैं, HDFC के एग्जिस्टिंग कस्टमर नहीं हैं, तो आप यहाँ पे साइन अप को यूज़ करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, अगर आपको केवल चेक करना है कि आप लोन लेने के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं, तब दोस्तों उसके लिए एक और लिंक दिया हुआ होगा, आपको उस पर क्लिक करना है तो वो आपको इस वेब पेज पे लेकर के आएगा जहाँ से कि आप एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं कि आप HDFC से लोन लेने के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी आपके पैन कार्ड के बेसिस पे, और फिर आप जितने लोन अमाउंट के लिए भी एलिजिबल होंगे उसका आपको आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे मैसेज आ जाएगा और वहाँ से आप जान जाएंगे कि आप इतना लोन ले सकते हैं। फिर दोस्तों HDFC वाले के तरफ से आपको एक कॉल भी आएगा जो कि आपको सारी चीज़ें रिडायरेक्ट करेंगे कि आप कैसे कीजिएगा तो आपके अकाउंट में तुरंत लोन अमाउंट पहुंच जाएगा। और इस तरह से दोस्तों आप ऑनलाइन अप्लाई करके home loan ले सकते हैं। अब बात आती है ऑफलाइन की। तो ऑफलाइन में आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। नॉर्मली आपके आसपास नज़दीकी HDFC bank जहाँ भी है आपको वहाँ जाना है, उन्हें बताना है कि आप HDFC home loan लेना चाहते हो, बाकी आपको अपना पूरा डिटेल देना है, तब वो आपको home loan के बारे में लगभग सारी चीज़ें बताएंगे। बताने के बाद फिर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तब वो आपको एक फॉर्म देंगे जिसे कि आपको फिल करना है। फॉर्म फिल करने के बाद जो जो डॉक्यूमेंट्स हमने डॉक्यूमेंट्स वाले सेक्शन में बताए हैं उनका एक एक कॉपी आपको फॉर्म के साथ अटैच करना होता है। फिर वहीं उसी काउंटर पे आपको उस फॉर्म को जमा कर देने हैं। जमा करते ही वो आपका फॉर्म चेक करेंगे और फिर जो जो डॉक्यूमेंट्स आपने वहाँ पे यूज़ किए हैं उन सब का ओरिजिनल कॉपी मांगेंगे। आप उन्हें ओरिजिनल कॉपी दिखाएंगे, वो वेरीफाई करेंगे और फिर तुरंत वो आपको आपका ओरिजिनल कॉपी वापस कर देंगे। उसके बाद दोस्तों एक से दो दिन में आपका लोन अप्रूव हो जाएगा और लोन अमाउंट आपके दिए गए बैंक अकाउंट में डिस्बर्स कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप ऑफलाइन बैंक से अप्लाई करके home loan ले सकते हैं।
अब बात आती है कि home loan लेने के बाद यहाँ पे आपको इंटरेस्ट कितने परसेंट का लगाया जाएगा और लोन वापस करने के लिए कितने महीनों का समय मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों HDFC bank की तरफ से आपका स्टार्टिंग इंटरेस्ट रेट 6.75 का है और लोन अमाउंट वापस करने के लिए आपको मैक्सिमम 30 साल तक का समय मिल सकता है। यहाँ पे अगर आप जानना चाहते हैं कि आपको Maximum Loan Amount पे कितने परसेंट का इंटरेस्ट लगाया जाएगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये इंटरेस्ट रेट चार्जेज वगैरह चेंज होते रहते हैं। तो जब भी आप वीडियो देख रहे हैं एक बार आप कमेंट सेक्शन में जाके टॉप कमेंट जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि वहाँ से आपको अपडेटेड इंटरेस्ट रेट के बारे में पता चल जाएगा। अब बात आती है कि HDFC bank से home loan लेने के बाद आपको कौन-कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने होंगे। एक्स्ट्रा चार्जेस में दोस्तों सबसे पहले आपको प्रोसेसिंग फ़ी देना होता है, जो कि अगर आप एक सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हैं तो आपको यहाँ पे लोन अमाउंट का 0.5% पे करना होगा, जो कि मिनिमम 3000 या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। अगर 3000 से कम है तब भी आपको 3000 ही पे करना होगा। वहीं अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड नॉन प्रोफेशनल हैं तब आपको यहाँ पे लोन अमाउंट का 1.5% पे करना होगा प्रोसेसिंग फ़ी के तौर पे। और ये 1.5% अगर 4500 या उससे ज़्यादा होता है तब तो आपको उतना पे करना होगा। अगर 4500 से कम होता है तब भी आपको यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी के तौर पे 4500 पे करना होगा। इसी तरह के pre payment charges, list of document, photocopy of document, इस तरह के और भी बहुत सारे चार्जेस लगते हैं, जिसका भी लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के टॉप कमेंट में मिल जाएगा। वहाँ से आप सारे चार्जेस के बारे में जान सकते हैं। अब बात आती है कि दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी ख़राब लगा हो तो आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, ताकि हम अपने आने वाले वीडियोज़ में सुधार ला सकें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।